दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना क्या है और इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। जैसे कि आप सभी को पता है कि मोदी सरकार किसानों की समस्याओं को लेकर लगातार नई नई योजनाएं, बहुत बड़ी बड़ी योजनाएं उन सभी के लिए ला रही है। तो इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना क्या है और इसमें हम किसानों को कैसे लाभ मिलने वाला है। तो बने रहिए इस वीडियो में लगातार। मैं हूं रुदल राज, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel G I C education पर। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आप सबसे हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी आप ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लीजिए। और दोस्त इस वीडियो को अगर आप मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही साथ इस वीडियो को सोशल मीडिया के जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं उन सभी पर इस वीडियो को सभी लोगों को भेजिए, सभी लोगों को शेयर कीजिए। व्हाट्सएप पर जितने भी आपके कॉन्टैक्ट्स हैं सभी लोगों को इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि इस वीडियो की नॉलेज सभी को हो पाए। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वेबसाइट का लिंक मैं आप सभी को दे दूंगा। यहां से आप ओपन करते ही सरकारी रोजगार, सरकारी योजनाओं के बारे में आप सभी को अगर कोई जानकारी लेनी है तो आपको इस वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ से आप तमाम तरह की सरकारी योजनाओं के बारे में जान सकते हैं, जैसे कि बीसी सखी योजना हो गया, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना हो गया, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में हम आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में हम पहले समझते हैं कि ये क्या है, किसके लिए शुरू की गई है और इसमें कैसे हमको लाभ लेना है। तो चलिए हम यहाँ से शुरू करते हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत किसानों को अपनी फसल का बीमा करवाना होता है, जिससे वह भविष्य में होने वाले नुकसान की P M F F B Y यानी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से भरपाई कर सकें। फसल बीमा योजना किसानों को एक तरह तरह का किसी भी तरह से फसल में नुकसान की भरपाई करता है। देश के अलग अलग मौसम में, जैसे कि बरसात में बाढ़, सूखा बरसात में बाढ़ सूखा आदि प्राकृतिक घटनाएं होती रहती हैं, जैसे जिससे किसान की फसलें कभी कभी पूर्णतः नष्ट हो जाती हैं। इनकी भरपाई के लिए Pradhanmantri Modi ji ने पीएम फसल बीमा योजना का शुभारंभ किया। यदि किसान चाहते हैं तो इस योजना में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए हम जानते हैं कि ये योजना क्या है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना भारतीय कृषि बीमा कंपनी एल आई सी द्वारा चलाया जाता है। किसानों को किसानों की प्राकृतिक आपदा के कारण बर्बाद हुई फसलों का बीमा करती है। यदि उनका फसल बर्बाद होता है उनके अकाउंट में सीधे पैसे भेजे जाते हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना दो हज़ार बीस के अंतर्गत केंद्र सरकार अट्ठासी सौ करोड़ रुपए खर्च करने वाली है। और प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत किसानों को खरीफ फसल पर दो प्रतिशत, और रबी फसल के लिए डेढ़ प्रतिशत का भुगतान करते हैं। इस योजना से प्राकृतिक आपदा, सूखा, बाढ़ या किसी भी तरह से आपकी जो फसल है वो नुकसान ये नष्ट हो जाती है तो उसकी भरपाई की जाती है। कुल मिला के अगर बात करें प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की, तो इस योजना में हम आप सभी को बता दें कि जिस तरह से एल I C काम करती है, एल I C बीमा करवाती है और किसी तरह से उनको नुकसान, एक्सीडेंटल वगैरह जो कुछ भी हो जाता है उस केस में उसको जो है अच्छी राशि उनके घर वालों को दी जाती है। तो सेम वही नियम यहाँ पर अप्लाई होता है कि उस तरह से आप अपने फसल का बीमा यहाँ पर करवाएंगे और किसी भी दशा में अगर आपकी फसल नष्ट हो जाती है, जल जाती है या फिर बाढ़ के कारण या पानी के कारण सूखा पड़ जाता है तो उसके उस केस में आपको जो है सरकार के तरफ से लाभ दिया जाएगा या जो भी बीमा कंपनी होगी उस कंपनी के द्वारा आपको उसका लाभ दिया जाएगा। तो हम आपको बता दें कि इसमें इसका पात्रता कौन होगा, इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। तो आप सभी को बता दें कि देश के जितने भी किसान होंगे वो पात्र होंगे। अगला एलिजिबिलिटी है कि अपने खेती योग्य ज़मीन या लीज पर की गई ज़मीन पर यदि आप खेती करते हो तो उसका बीमा करवा सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि आप अपनी ही ज़मीन में जो फसल किए हैं उसका बीमा करवा सकते हैं। ऐसा नहीं कि किसी और के खेत में अगर आप फसल उगा रहे हैं, बटैया वगैरह लेकर के जो आधा आधा जो फिफ्टी फिफ्टी पे जो होता है, तो उस तरह से अगर आप आ, किसी तरह का खेती करते हैं तो फिर आप उसमें आप जो है ऑनलाइन नहीं कर सकते हैं। जो खेत का मालिक होगा वो फॉर्म भर सकता है। यदि आप आपने किसी प्रकार का फसल लोन नहीं लिया है है तो आप इसके लिए पात्र होंगे। तो हम चलते हैं, देखते हैं कि इसमें आवेदन करने के लिए कौन-कौन से दस्तावेज़ लगेंगे। फसल बीमा योजना में आवश्यक दस्तावेज़ आधार कार्ड लगेंगे, जो कि आपको पता ही है कि हर जगह आधार कार्ड की डिमांड हो गई है और ये मेन प्रूफ माना जा रहा है। और इसमें आपका बैंक खाता नंबर लगेगा, राशन कार्ड, खसरा खतौनी का नंबर लगेगा, किसान का फ़ोटो, जो भी किसान होंगे, किसान द्वारा फसल की बुआई की तारीख, किस तारीख में उन्होंने खेत की बुआई की है। ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए टाइम बहुत कम है फ्रेंड्स, एक दो दिन का टाइम बचा हुआ है। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, आप एक किसान हैं और आप अपने फसल का बीमा करवाना चाहते हैं कि ताकि इसमें जो भी बाढ़ से, सूखा से जो भी हमारी फसल नष्ट हो जाती हैं उन सभी की भरपाई की जा सके, ताकि जितने भी लोग जो किसान होते हैं उन लोगों को बहुत काफ़ी भारी पैसों का मतलब जो नुकसान हो जाता है उस चीज़ से बचा जा सके। तो बहुत टाइम कम है क्योंकि इकतीस जुलाई तक ही इसमें टाइम दिया गया है और आप अगर आवेदन करना चाहें तो आवेदन कर सकते हैं, आपके लिए टाइम बहुत कम है। भविष्य में जैसे ही इसका डेट बढ़ता है हम आपको एक बार फिर से सूचना दे देंगे, एक बार फिर से आपको बता देंगे। तो ये वीडियो खास है उन भाइयों के लिए जो किसानी करते हैं, चूँकि मैं भी एक किसान हूँ, मैं भी किसानी काम करता हूँ, तो आप सभी को ये बताना मेरा फ़र्ज़ था कि आप लोग भी इसका एक बीमा करवा लीजिए, क्योंकि मैंने पहले से ही अपना बीमा करवा लिया है। धान की बुआई हुई है हमारी और मैंने उसका पहले से ही बीमा करवा लिया है। और जैसा कि आप सभी को पता है मौसम बहुत काफ़ी ख़राब हो रहे हैं, बहुत काफ़ी बाढ़ की संभावना दिख रही है, बाढ़ आने की संभावना दिख रही है, क्योंकि बारिश इसी तरह से बढ़ रहे हैं और मौसम विभाग की तरफ से ये सुनने को मिल रहा है कि लगातार बारिश होने वाली है। तो मेरा ये मानना रहेगा, मेरा ये मतलब आप लोगों के लिए ये एडवाइस रहेगी कि अगर आप भी अपना फसल का बीमा करवा लेते हैं तो आप लोग के लिए बहुत काफ़ी अच्छा रहेगा। बाकी आपकी जो सोच रहेगी उसके लिए तो मैं कुछ नहीं कर सकता। जहाँ तक मेरी सोच थी, मेरा ये मानना था, तो मैंने अपना करवा लिया है और आपको भी मैं सजेशन करूँगा कि आप भी ज़रूर अपना फसल का जो है बीमा करवा लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी को बहुत काफ़ी अच्छी लगी होगी और इस तरह की जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ जाएं और नई नई लेटेस्ट न्यूज़ और नई नई सरकारी योजनाओं के बारे में हम आप सभी को बताते रहते हैं, उन सभी से अवगत कराते रहते हैं। और इस तरह की लेटेस्ट और सरकारी योजनाओं के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को जुड़ करके सब्सक्राइब करके और सभी लोगों को शेयर करते रहिए। हमारी जितनी भी वीडियोज़ आती हैं आपके फ्रेंड, अपने आपके दोस्त, आपके भाई, सहपाठी, सभी लोगों को इस वीडियो को पहुंचा दीजिए ताकि इसका जानकारी सबको हो पाए। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद दोस्तों।